आपके पास infinix note 30 5G है या 30 pro, कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप इन्फिनिक्स की आईडी कैसे क्रिएट कर सकते हैं। न्यू आईडी क्रिएट करने के लिए आप यहाँ पे स्क्रॉल करके जाएंगे सेटिंग पे और यहाँ पे देख सकते हैं login into infinix ID, आप इस पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको न्यू रजिस्ट्रेशन करना है तो न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए आप इस पे ही जाएंगे, अपना फ़ोन नंबर से जा सकते हैं या फिर अपने ईमेल एड्रेस से। तो यहाँ पे मेरे पास गूगल का एक अकाउंट है, मैं इसी से ही चली जाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने एंटर कर दिया है और इसके बाद यहाँ पे इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करके गेट कोड पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे एक पिक्चर दिखाई देगी, तो ये जहाँ पे ये ब्लैंक है ना, इस पे लाके इसको छोड़ देंगे, ये ऐसे आएगा। तो यहाँ पे एक कोड आपके इस इस वाले ईमेल एड्रेस पे सेंड किया गया है, तो वहाँ पे जाके कोड देख लेंगे और यहाँ पे एंटर करना है। ठीक है, आ गया है, मिनिमाइज़ कर देंगे या फिर आप ऐसे डाउन कर लेंगे तो देख सकते हैं ये आ गया है। अगर फ़ोन नंबर से जाएंगे तो फ़ोन नंबर पे ओटीपी आएगा तो वो डाल देंगे। वेरिफिकेशन कोड आया डबल सिक्स वन नाइन, तो यहाँ पे जाके मैं लिख दूँगी डबल सिक्स वन नाइन, इस पे क्लिक कर देंगे। ठीक है, तो देख सकते हैं यहाँ पे इसने क्रिएट कर दिया है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे क्रिएट कर लेंगे और बैक करेंगे तो देख सकते हैं आ चुका है। और बाकी रही बात पासवर्ड वगैरह की, तो यहाँ पे आप अकाउंट की सिक्योरिटी के लिए पासवर्ड वगैरह सेट कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे ऐड कर देंगे पासवर्ड, पासवर्ड सेट कर ही लेती हूँ सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए। ठीक है, तो अपनी मर्जी का कोई भी एक पासवर्ड सेट कर लेंगे। तो ये सेट हो चुका है, जो पासवर्ड यहाँ डाला है वही पासवर्ड सेम नीचे भी डालना है। इसके बाद सेव पे क्लिक कर देना है। ठीक है, पासवर्ड भी हमने सेट कर लिया। फिंगरप्रिंट से आप लिंक कर सकते हैं अगर ऑन कर रखा है फिंगरप्रिंट तो। इसके बाद यहाँ पे बैक कर लेंगे। बाकी की सेटिंग जैसे कि फ़ोटो वगैरह लगानी है तो यहाँ पे टेक फ़ोटो या फिर आप चूज़ फ़ोटो कर सकते हैं, चूज़ फ्रॉम एल्बम अलाउ, और अपनी गैलरी में से कोई भी अपनी फ़ोटो एक ले लेंगे और उसको सेट कर लेंगे जितना सेट करना है। तो ये सेट हो गया फ़ोटो वगैरह भी। ठीक है, इसके बाद बैक कर लेंगे। तो ऐसे करके आप सेट कर लीजिए। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।